तो गाइस आज मैं गई थी मार्केट और वहां से लाई हूँ बिल्कुल ग्रीन ग्रीन केला, यानी कि ताजा ताजा हरा भरा। इसका पकौड़ा मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है, तो आज मैं बनाऊंगी केले का पकौड़ा। यहाँ पे हमने ले लिया है एक बॉल और इसमें डाल देंगे हम मसूर की दाल, यानी कि ये जो Bhajiya होगी वो मसूर दाल और केले की होगी, बहुत ही टेस्टी बनता है। उसी के साथ हम डाल देंगे आधी कटोरी चावल और इसे हम पानी डाल के भीगने के लिए छोड़ देंगे, यानी कि 1 से 1.5 घंटा छोड़ देंगे। तो गाइस यहाँ पे हमारा दाल चावल अच्छे से फूल चुका है, हमने इसे 2 घंटा तक छोड़ दिया था। अब हम क्या करेंगे, दाल को साइड में हटा लेंगे और एक मिक्सर जार ले लेंगे और इसी में हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें होगा लाल मिर्च, हल्दी का टुकड़ा और साबुत धनिया। ये मसाले का पकौड़ा जो है बहुत ही टेस्टी होता है। और इसी के साथ हम थोड़ा सा हरी मिर्च डाल लेंगे, लहसुन डाल लेंगे और ये छोटा साइज का प्याज है तो हम साबुत ही डाल दे रहे हैं, बड़ा होता तो हम काट लेते। और इसी में हम डाल लेंगे अपनी दाल और चावल जिसे हमने भिगोया था, तो हम एक झरने की मदद से छान के इसमें डाल रहे हैं। आप चाहे तो पानी को ऐसे भी ड्रेन करके डाल सकते हैं। तो सभी दाल हमें डाल लेने हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक बढ़िया सा बेटर तैयार करेंगे। तो हमें रोक रोक के पानी डाल के अच्छे से पीस के तैयार करना है। तो गाइस यहाँ पे हमने एक स्मूथ सा बेटर तैयार किया है, इसे हम उसी बॉल में ट्रांसफर कर लेंगे। इसमें साबुत धनिया डालने का रीजन है कि जब अपनी पकौड़ा फ्राई होगी तो कुछ क्रंची सी स्वाद आता है, तो इसके लिए हमने कुछ खड़े मसाले ऐड किए हैं। अब हम डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बाकी के सारे मसाले। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है, मिर्च हमने दोनों डाला है, इसके लिए थोड़ा सा डालेंगे। और धनिया हमने साबुत डाला है पर थोड़ा सा पाउडर डाले रहे हैं। सभी का स्वाद फ्लेवर अलग अलग आता है, तभी जाके ये हमारा केला का पकौड़ा टेस्टी बनता है। और यहीं पे हम डाल लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो ये हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स आ गए पकौड़े में। अब हम घोल को अच्छे से बीट कर लेंगे। फ्लफी होगा तो पकौड़ा भी एकदम हल्का हल्का और कुरकुरी तैयार होगा। कुरकुरी पकौड़ा खाने का मजा ही कुछ अलग है। और इस तरीके से आप बना के देखिए, मसूर दाल में केले का पकौड़ा बहुत ही क्रंची तैयार होता है और हस्बैंड को तो बहुत पसंद है, हमारे बच्चे भी खाते हैं। तो बेटर जब तक फूल रहा है तब तक हम केला कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हम 2 ही केला का स्टार्टिंग में पकौड़ा तैयार करेंगे, क्योंकि केला कभी भी काट के नहीं रखा जाता है, नहीं तो इसका कलर कुछ अजीब सा हो जाता है। तो सबसे पहले हम केले के छिलके हटा लेंगे और इसके पीसेस काट के दिखाते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके से हमने केले के भजिए का पीसेस काटा है और इसको तुरंत हम बेटर में डाल देंगे, नहीं तो केला काला पड़ जाता है और देखने में अच्छा नहीं लगता है। जब खाने में सुंदर ना दिखे तो खाने का भी मन नहीं होता है। अब हम बेटर में इसे अच्छे से लिपटा लेंगे। तो गाइस यहाँ पे हमने बेटर में अपने केले को डुबा लिया और उधर हमने तेल गरम कर रखा है। तो एक फोक की मदद से हम एक एक पीस लेंगे और धीरे से तेल में छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमें हाथ में बेटर भी नहीं लगेगा और हमारा पकौड़ा जो है अच्छे से तेल में डूब जाएगा। तो हम एक बैच में जितना हो सके डालेंगे। तो अब हम इसे उलट पलट के करारेदार होने तक सेकेंगे। एक बैच सेकने में करीबन 3 से 4 मिनट लगता है, तभी जाके अपना केला अच्छे से पकता है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी पकौड़ा जो है एकदम करारेदार तैयार हो गई है। ये पकौड़े का सही कलर है, आपने बहुत बनाया होगा, पर ये जो है ना खड़े मसाले और मसूर की दाल से बनी हुई पकौड़ा बहुत ही टेस्टी होता है। तो सेम प्रोसेस से हम दूसरा बैच भी बना लेंगे। तो गाइस ऐसे ही हम दूसरा बैच भी डाल लेंगे। तो गाइस यहाँ पे हमने दूसरा बैच भी एकदम कुरकुरी करारी तैयार कर लिया है। तो गाइस आज की वीडियो हमारी कैसी लगी मसूर दाल और केले के पकौड़े का? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। धन्यवाद।